हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel learn English with Nazma पर। और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक नई स्टोरी लेकर। और दोस्तों, आज जो स्टोरी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये थोड़ी सी लंबी कहानी है, लेकिन एक बहुत ही अच्छी और मोरल स्टोरी है। कहानी से आपको एक बहुत अच्छी सीख मिलने वाली है। कहानी को सुनकर आपको बहुत मज़ा भी आएगा। इसके साथ साथ इस कहानी में आपको बहुत सारे नए वर्ड मीनिंग भी देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज की स्टोरी। सबसे पहले हम अपनी कहानी का टाइटल देखेंगे। हमारी कहानी का टाइटल है the thief and the sage. Thief, thief होता है चोर, ठीक है। सेज, सेज होता है साधु या फिर संत। चोर और साधु, ये है हमारी कहानी का शीर्षक। अब मैं कहानी पढ़ना शुरू करती हूँ। Once upon a time in the city of Patna there lived a thief whose name was Kalu. क्या मतलब हुआ? वंस अपॉन अ टाइम यानी एक समय की बात है। In the city of Patna, Patna शहर में, देयर लिव्ड अ थीफ यानी एक चोर रहता था, हुज नेम यानी जिसका नाम वॉज कालू यानी कालू था। क्या मतलब वो पूरी लाइन का? एक समय की बात है, पटना शहर में कालू नाम का एक चोर रहता था। He often used to roam in the city at night to steal from people's houses. क्या मतलब हुआ? ही यानी वह, ऑफन, ऑफन का मतलब होता है अक्सर, यूज्ड टू, यूज्ड टू का प्रयोग पास्ट की किसी भी हैबिट या आदत को दिखाने के लिए किया जाता है। रोम, रोम का मतलब होता है घूमना, ठीक है। इन द सिटी यानी शहर में, एट नाइट रात के समय, टू स्टील, स्टील का मतलब होता है चोरी करना, ठीक है, चोरी करने के लिए, फ्रॉम पीपल्स हाउसेज, पीपल यानी लोगों के घरों से चोरी करने के लिए वह रात के समय शहर में अक्सर घूमा करता था। One night he was passing by a house which was locked since several days. क्या मतलब हुआ? वन नाइट यानी एक रात, he was passing by a house, ये हमारा पास्ट कॉन्टिन्यूस का सेंटेंस है जिसमें हम हेल्पिंग वर्ब के रूप में वॉज या फिर वर का प्रयोग करते हैं और हेल्पिंग वर्ब के साथ में हम वर्ब की फोर्थ फॉर्म का प्रयोग करते हैं, ठीक है।
इसमें हमारा सब्जेक्ट ही है तो अकॉर्डिंग टू द रूल ही के साथ में वॉज का प्रयोग हुआ है और वॉज के साथ में वर्ब की फोर्थ फॉर्म का प्रयोग किया गया ठीक है। वन नाइट यानी एक रात he was passing by a house यानी वह गुजर रहा था एक घर के पास से विच वॉज लॉक्ड यानी विच यानी जो कि लॉक्ड यानी जिस पर ताला लगा हुआ था सिंस सीवरल डेज यानी कई दिनों से, ठीक है, जिस पर कई दिनों से ताला लगा हुआ था। एक रात वो उस घर के पास से गुजरा। He curiously peeped through the window of the house and saw a small lamp glowing inside. क्या मतलब हुआ? ही यानी वह या उसने क्यूरियसली क्यूरियसली का मतलब होता है उत्सुकता से, ठीक है, या फिर जिज्ञासा से। पीप पीप का मतलब होता है झांकना और ये पीप की सेकेंड फॉर्म है, यानी उसने झांका थ्रू द विंडो यानी खिड़की से ऑफ़ द हाउस जो घर की यानी उसने उत्सुकता से खिड़की से झांका एंड सॉ और देखा अ स्मॉल लैम्प एक छोटा दिया ग्लोइंग यानी जो जल रहा था इनसाइड अंदर। और उसने देखा कि एक छोटा सा दिया अंदर जल रहा है। He felt alarmed that somebody was inside. Felt का मतलब होता है महसूस होना, अलार्म यानी चौकन्ना एकदम से, ठीक है, वो है एकदम से चौकन्ना हो गया दैट कि समबडी यानी कोई आदमी वॉज यानी था इनसाइड अंदर की कोई वहाँ पर, अंदर वहाँ पर कोई था। He waited for several minutes but nobody came out. He waited, wait का मतलब होता है इंतज़ार करना और ये वेट की सेकंड फॉर्म है। उसने इंतज़ार किया फॉर सीवरल मिनट्स यानी कई मिनट तक उसने इंतज़ार किया, बट लेकिन नोबडी यानी कोई भी नहीं, केम आउट बाहर आया, कोई भी बाहर नहीं आया। Kalu again tried to look inside and saw a cot and two cupboards in the room. Kalu again, again यानी कालू ने क्या किया, दोबारा ट्राई की का मतलब होता है कोशिश करना और ये ट्राई की सेकंड फॉर्म है, ठीक है। कालू ने दोबारा से कोशिश की टू लुक इनसाइड यानी अंदर देखने की, एंड सा और उसने देखा अ कोट एक चारपाई एंड टू कबर्ड्स और दो अलमारी इन द रूम यानी कमरे में, ठीक है। क्या मतलब है पूरे लाइन का, कालू ने दोबारा से अंदर देखने की कोशिश की और उसने देखा कि अंदर जो है कमरे में एक चारपाई थी और दो अलमारियाँ थी। He silently twisted the window grills and managed to enter the house.
ही यानी वह या उसने साइलेंटली साइलेंटली का मतलब चुपके से ट्विस्टेड यानी मोड़ दी द विंडो ग्रिल्स यानी खिड़की के जो ग्रिल्स थी उसने उसे चुपके से मोड़ दिया and managed to enter the house और घर में प्रवेश करने में सफल हो गया। Few pieces of gold were lying scattered on the floor. Few pieces यानी कुछ टुकड़े ऑफ गोल्ड यानी सोने के वर लाइंग ये हमारा पास्ट कॉन्टीन्यूस का सेंटेंस है, ठीक है? हेल्पिंग वर्ब के साथ में वर्ब की फोर्थ फॉर्म का प्रयोग हुआ है। पड़े हुए थे स्कैटर्ड स्कैटर्ड का मतलब बिखरे हुए, ठीक है? ऑन द फ्लोर यानी फर्श पर। Few pieces of gold were lying scattered on the floor यानी कुछ सोने के टुकड़े फर्श पर बिखरे हुए पड़े थे। Kalu felt very delighted and lucky. Delighted का मतलब होता है बहुत ज़्यादा खुशी होना, ठीक है? कालू को बहुत ज़्यादा खुशी महसूस हुई एंड लकी और भाग्यशाली उसे ऐसा महसूस हुआ। He thanked God and thought यानी उसने भगवान का शुक्र अदा किया एंड थॉट और सोचा, ये थिंक की सिंगल फॉर्म है, ठीक है, सोचा there is so much gold in this house. There is यानी यहाँ पर है, सो मच गोल्ड इतना ज़्यादा सोना, इन दिस हाउस इस घर में, यानी इस घर में इतना ज़्यादा सोना है। If I take all of it today I will never need to steal any more. क्या मतलब हुआ? इफ़ यानी यदि, I take मैं ले लेता हूँ, ऑल सभी को, ऑफ इट टुडे इस सभी इन सबको, यानी अगर मैं आज ले लेता हूँ, I will never need to steal any more यानी मुझे फिर चोरी करने की कभी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Kalu hurriedly started picking up the pieces of gold in his cloth bag. Kalu hurriedly, hurriedly का मतलब होता है जल्दी जल्दी, ठीक है। कालू ने जल्दी जल्दी से क्या किया, स्टार्टेड यानी शुरू कर दिया, पिकिंग अप उठाना, द पीसेस ऑफ गोल्ड यानी सोने के टुकड़े, इन his cloth bag उसके कपड़े के बैग में उसने क्या किया, जल्दी से जल्दी से वो सोने के टुकड़े उठाना शुरू कर दिया। But just when Kalu finished collecting all the gold, more gold pieces appeared on the floor. क्या मतलब हुआ? बट यानी लेकिन, जस्ट when जब या जैसे ही, कालू फिनिश्ड, कालू फिनिश का मतलब ख़त्म करना, वो ख़त्म करता है, कलेक्टिंग यानी इकट्ठा करना, ऑल द गोल्ड सारा सोना, यानी लेकिन जैसे ही कालू सारा सोना इकट्ठा करके ख़त्म करता, मोर गोल्ड पीसेस यानी और भी ज़्यादा सोने के टुकड़े अपीयर्ड यानी प्रकट हो जाते ऑन द फ्लोर फर्श पर। क्या करता, जैसे ही कालू सारे सोने के टुकड़े इकट्ठा करता और एक ख़त्म करता, उनको फिनिश करता, ख़त्म करना, उस उतने ही ज़्यादा सोने के टुकड़े फर्श पर प्रकट हो जाते यानी दिखाई देने लगते।
He again started collecting them greedily. He again started यानी उसने दोबारा से शुरू कर दिया, कलेक्टिंग यानी इकट्ठा करना, देम उन्हें यानी टुकड़ों के लिए, सोने के टुकड़ों को, ग्रीडली यानी लालच से, ठीक है, लालच से उसने दोबारा से उन सोने के टुकड़ों को इकट्ठा करना शुरू कर दिया। इन दैट वे यानी इस तरह से, whenever Kalu filled his bag with all the gold pieces and wanted to leave the house, more gold appeared on the same floor. क्या मतलब हुआ? When ever यानी जब भी, Kalu filled his bag, Kalu अपना बैग भर लेता, with all the gold pieces यानी सभी सोने के टुकड़ों से जब भी वो अपना बैग भरता, एंड वांटेड और चाहता, टू लीव, लीव का मतलब तो निकलना या छोड़ना, द हाउस घर को, और वो घर को छोड़ना चाहता, मोर गोल्ड अपीयर्ड यानी और भी ज़्यादा सोना प्रकट हो जाता, ऑन द सेम फ्लोर उसी फर्श पर और भी ज़्यादा सोना प्रकट हो जाता। He decided to stay back that night and collect more gold every time it appeared. क्या मतलब हुआ? He decided यानी उसने निर्णय किया, डिसाइड का मतलब होता है निर्णय करना और ये डिसाइड की सेकंड फॉर्म है। उसने निर्णय किया टू स्टे बैक यानी वापस वहीं रहने का, दैट नाइट यानी उस रात, एंड कलेक्ट और इकट्ठा किया, मोर गोल्ड यानी और भी ज़्यादा सोना, एवरी टाइम इट अपीयर्ड यानी जितनी भी बार वो प्रकट होता उतनी ही बार उसने वो सोना इकट्ठा करना शुरू कर दिया। The next morning he wanted to get out of the house but, but felt afraid of being seen by someone. क्या मतलब हुआ? द नेक्स्ट मॉर्निंग यानी अगली सुबह, ही वांटेड वह चाहता था, टू गेट आउट बाहर जाना, ऑफ द हाउस घर से, बट लेकिन, फेल्ट अफ्रेड लेकिन वह डर गया, of being seen by someone यानी किसी के द्वारा देखे जाने से। अगली सुबह वह घर से बाहर जाना चाहता था लेकिन उसे डर था कि कहीं कोई उसे देख ना ले। He was very scared and thought, he was यानी वह था, वेरी स्केर्ड बहुत ज़्यादा डरा हुआ, एंड थॉट और उसने सोचा, इट्स मॉर्निंग ये नाउ यानी यह सुबह हो गई है, अब सुबह हो गई है। If someone sees me with this gold in my bag then I would get arrested and be killed for sure. क्या मतलब हुआ? इफ यानी यदि, समवन यानी कोई आदमी, सीज मी मुझे देख लेता है, विद दिस गोल्ड इस सोने के साथ, इन माय बैग मेरे बैग में, देन यानी तब, आई वुड गेट अरेस्टेड मैं जो है गिरफ्तार कर लिया जाऊंगा, and be killed for sure और श्योर का मतलब निश्चित रूप से मार दिया जाऊंगा। क्या मतलब है पूरी लाइन का? वह डर जाता है और सोचता है कि अब सुबह हो गई है, <clears throat> if someone sees me with this gold in my bag यानी यदि कोई मुझे मेरे बैग में सोने के साथ मुझे देख लेता है, देन तब या फिर I would get arrested and be killed for sure तब मैं निश्चित रूप से गिरफ्तार कर लिया जाऊंगा और मार दिया जाऊंगा।
I can not even run now I can not यानी मैं नहीं सकता इवन रन नाउ यानी मैं अब भाग भी नहीं सकता। Let me hide and stay inside this house till tonight क्या मतलब हुआ? Let me hide let me का मतलब चलो मुझे छिपते, छिपे रहने दो एंड स्टे इनसाइड और यहीं अंदर रहने दो दिस हाउस इस घर के टिल टुनाइट यानी आज रात तक। क्या कहता है वो? कि मुझे इसी घर में छुपे रहने दो और यहीं पर रहने दो आज रात तक इस घर में। I would leave the house after sunset I would leave यानी मैं छोड़ दूँगा या छोड़कर चला जाऊँगा द हाउस घर को आफ्टर सनसेट यानी सूर्यास्त के बाद। सनसेट होता है सूर्यास्त। After some time a sadhu opened the door and entered the house. After some time यानी कुछ समय बाद अ साधु एक साधु ने ओपन द डोर यानी दरवाज़ा खोला एंड एंटर्ड एंटर का मतलब प्रवेश करना, ये एंटर के सेकंड फॉर्म है, और प्रवेश किया द हाउस घर में। कुछ समय बाद एक साधु ने दरवाज़ा खोला और घर में प्रवेश किया। He found a bundle lying on the floor he found find के सेकंड फॉर्म है, उसने पाया अ बंडल यानी एक बंडल लाइंग यानी पड़ा हुआ था ऑन द फ्लोर फर्श पर एक बंडल पड़ा हुआ था, उसने देखा। द साधु थॉट साधु ने सोचा who has left this bundle यानी किसने हैज़ प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग हुआ है, ये हमारा प्रेजेंट परफेक्ट का सेंटेंस है, ठीक है। किसने छोड़ा है दिस बंडल इस यानी इस बंडल को किसने छोड़ दिया है। Who came to the house when I was away who came यानी कौन आया था टू द हाउस घर पर व्हेन यानी जब आई वॉज़ अवे मैं दूर था। क्या कहता है वो कि जब मैं घर से दूर था तब घर पर कौन आया था। He quickly opened the bag and found it full of ash he यानी वह या उसने क्विकली जल्दी से ओपन का मतलब तो खोलना ओपन के सेकंड फॉर्म में ये ठीक है। ओपन द बैग उसने जल्दी से बैग खोला एंड फाउंड और पाया इट यानी इसे फुल ऑफ़ ऐश राख से भरा हुआ, ठीक है। उसने जल्दी से वो बैग खोला और उसने देखा कि वो जो बैग था वो राख से भरा हुआ था। Kalu also saw this from behind the cupboard Kalu also saw यानी कालू भी देख रहा था दिस इसे फ्रॉम बिहाइंड यानी पीछे से द कबर्ड अलमारी के। कालू भी इसे अलमारी के पीछे से खड़ा हुआ देख रहा था। But how could the gold pieces in my bag turn into ash but लेकिन हाउ यानी कैसे how could the gold यानी कैसे जो सोना, सोने के टुकड़े थे इन माई बैग मेरे बैग में टर्न यानी बदल गए इनटू ऐश राख में। क्या कहता है वो कि कैसे मेरे बैग में जो सोने के पीसेस भरे हुए थे वो कैसे ऐश में यानी राख में बदल गए।
I had myself picked them and filled the bag, wondered Kalu. I had, had के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग हुआ है, ठीक है, ये पास्ट परफेक्ट का सेंटेंस है, ठीक है। यानी I had myself pick them यानी मैंने उन्हें खुद से उठाया था, एंड फिल्ड और भरा था, द बैग, बैग को भरा था, ठीक है, या बैग में भरा था। वंडर्ड यानी आश्चर्यचकित भालू कालू जो था वो सोचता है, ठीक है, उसे आश्चर्य होता है। After some time when the sadhu was leaving the house Kalu appeared before him. After some time यानी कुछ समय बाद, व्हेन यानी जब, the sadhu was leaving the house जब जो साधु था वो घर को छोड़ कर जा रहा था, ये छोड़ रहा था, कालू अपीयर्ड यानी कालू प्रकट हुआ, बिफोर हिम उसके सामने। कुछ समय बाद जब साधु घर छोड़कर जा रहा था तो कालू उनके सामने प्रकट हुआ। अपीयर का मतलब होता है प्रकट होना, ठीक है। As he was very curious to know the fact he said. As यानी जैसे कि, ही वॉज वेरी क्यूरियस यानी वह बहुत ज़्यादा जिज्ञासु था या उत्सुक था। क्यूरियस का मतलब होता है उत्सुक होना। टू नो जानने में, द फैक्ट इस तथ्य को, ठीक है, जैसे कि जो कालू था वो इस तथ्य को जानने में बहुत उत्सुक था। ही सेड उसने कहा, महाराज I am a thief यानी मैं एक चोर हूँ। थीफ होता है चोर, ठीक है। I entered your house last night to steal something. Enter का मतलब होता है प्रवेश करना और ये एंटर की सेकंड फॉर्म है, ठीक है। मैंने प्रवेश किया था योर हाउस आपके घर में, लास्ट नाइट यानी पिछली रात, टू स्टील समथिंग कुछ चुराने के लिए, ठीक है। क्या कहता है कालू कि महाराज मैं एक चोर हूँ, मैंने आपके घर में कल रात प्रवेश किया था कुछ चुराने के लिए। I saw the gold pieces lying on the floor. See की का मतलब होता है देखना, सी की सेकंड फॉर्म में ही, ठीक है। मैंने देखा द गोल्ड पीसेस जो सोने के टुकड़े थे, लाइंग यानी पड़े हुए थे, ऑन द फ्लोर फर्श पर। मैंने देखा कि सोने के टुकड़े फर्श पर पड़े हुए थे। I collected those pieces in my bag. Collect का मतलब होता है इकट्ठा करना, कलेक्ट की सेकेंड फॉर्म में ये, ठीक है। मैंने इकट्ठा कर किया दोज पीसेस उन टुकड़ों को, इन माई बैग मेरे बैग में, यानी मैंने उन टुकड़ों को अपने बैग में इकट्ठा किया। The bundle which you opened is mine but now it is filled with ash. क्या मतलब हुआ? द बंडल यानी जो बंडल था, विच यू ओपनड जो कि यानी जिसे आपने खोला, इज माइन वो मेरा है, बट नाउ लेकिन अब, इट इज़ फिल्ड यह भरा हुआ है, विद ऐश राख से। क्या कहता है कालू कि जो बंडल आपने खोला वो मेरा है, लेकिन अब यह है राख से भरा हुआ है। I do not understand how the gold pieces have changed into ash, please explain.
क्या मतलब हुआ? I do not understand understand का मतलब समझना, ठीक है, मुझे नहीं समझ आया। हाउ यानी कैसे द गोल्ड पीसेज यानी जो सोने के टुकड़े थे हैव चेंज्ड हैव के साथ वर्ब के थर्ड फॉर्म का प्रयोग हुआ है तो ये हमारा प्रेजेंट परफेक्ट का सेंटेंस है कि कैसे सोने के टुकड़े बदल गए इनटू ऐश राख में। प्लीज़ एक्सप्लेन यानी कृपया करके समझाइए। द साधु सेड यानी साधु ने कहा this house has divine influence this house यानी ये है घर में क्या है हैज़ यानी है डिवाइन यानी दैवीय इन्फ्लुएंस प्रभाव, इस घर में दैवीय प्रभाव है। एवरी नाइट यानी हर रात the earthen lamp glows and the gold pieces are scattered on the floor. क्या कहता है साधु कि इस घर में दैवीय प्रभाव है, हर रात द अर्थन लैम्प यानी जो धरती का दिया है, ग्लोज यानी जलता है, एंड और द गोल्ड पीसेस और जो सोने के टुकड़े हैं, आर स्कैटर्ड वो बिखर जाते हैं ऑन द फ्लोर फर्श पर। ठीक है, क्या कहते हैं वो कि हर रात धरती का दिया जलता है और जो सोने के टुकड़े हैं वो फर्श पर बिखर जाते हैं। बट यानी लेकिन when those gold pieces are collected they change to ash यानी व्हेन यानी जब दोज गोल्ड पीसेस यानी वे सोने के टुकड़े आर कलेक्टेड इकट्ठा कर लिए जाते हैं, दे चेंज वे बदल जाते हैं टू ऐश राख में, यानी जब भी कोई उन्हें सोने के टुकड़े इकट्ठा करता है तो वे राख में बदल जाते हैं। God has brought you to this house so that you learn a lesson. God has brought, has के साथ ब्रिंग की थर्ड फॉर्म है, ठीक है, ब्रोट ये हमारा प्रेजेंट परफेक्ट का सेंटेंस है, ठीक है। क्या मतलब है? God has brought you to this house यानी भगवान आपको इस घर में लेकर आया है, सो that यानी ताकि यू लर्न आप सीखो, अ लेसन एक सीख, ताकि आपको एक सीख मिले। Greed is never a good habit. Greed होता है लालच, इज नेवर, नेवर का मतलब कभी नहीं, अ गुड हैबिट एक अच्छी आदत, लालच जो है एक अच्छी आदत बिल्कुल भी नहीं है। You must leave the bad habit of stealing. Must का मतलब होता है अवश्य ही या ज़रूर, लीव यानी छोड़ देना चाहिए आपको, the bad habit of stealing यानी चोरी की बुरी आदत को आपको अवश्य ही छोड़ देना चाहिए। Kalu touched the sadhu's feet and promised to leave his profession of stealing forever. Kalu touch, touch के सेकेंड फॉर्म में टच्ड यानी कालू ने छुए, द साधु's फीट यानी साधु के पैर छुए कालू ने, एंड प्रोमिस्ड और वादा किया, टू लीव छोड़ देने का, हिज प्रोफेशन उसका जो काम था उसे छोड़ देने का, ऑफ स्टीलिंग फॉर एवर यानी चोरी का जो उसका प्रोफेशन था काम था उसको उसने हमेशा के लिए छोड़ देने का वादा किया और कालू ने क्या किया, साधु के पैर छुए। ठीक है, साथ में इस कहानी का मोरल भी देख लेते हैं।
It is never too late to change your bad habits. क्या मतलब है? It is never too late यानी कभी भी देर नहीं होती, टू चेंज बदलने के लिए, योर बैड हैबिट्स यानी अपनी बुरी आदतों को बदलने के लिए कभी भी देर नहीं होती। तो ये थी हमारी आज की स्टोरी। मैं उम्मीद करती हूँ आपको हमारी आज की स्टोरी बहुत अच्छी लगी हो। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप किसी भी तरह का कोई सुझाव सजेशन देना चाहते हैं या कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। और अगर आपको मेरा ट्रांसलेशन करने का प्रयास अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट के माध्यम से बताएं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.